हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi chess videos में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक मस्ट नो क्लासिकल गेम देखने वाले हैं। अगर आप कोई भी अच्छे प्लेयर से पूछो कि आपको अगर अपनी गेम इंप्रूव करनी है तो क्या करना चाहिए, तब उनमें से जो है मोस्ट ऑफ एक सजेशन ज़रूर देते हैं कि आपको क्लासिकल गेम स्टडी करनी चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर हम मॉडर्न गेम देखें तो उसमें ऐसा होता है कि दोनों प्लेयर जो है उसको कुछ पैटर्न्स, कुछ टैक्टिक्स, कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो पता ही होती है, तो वो कभी जो है बोर्ड पे आने ही नहीं देते। जबकि क्लासिकल गेम में क्या था दोस्तों, उस टाइम पे उतना चेस डेवलप नहीं हुआ था। सो एक बंदा जो है मिस्टेक करता था, दूसरा उसको जो है पनिश करता था। तो इससे जो है आप काफ़ी कुछ लर्न कर सकते हो। और अगर मैं आज की गेम की बात करूँ जो जो कि Joseph Henry Blackburne ने Jacques Schwarz के सामने खेली है 1881 में, तो इस गेम में से हमें दो पॉइंट लर्न करने को मिलते हैं। एक है कि रुक जो है वो ओपन फाइल पे काफ़ी डेडली है, स्पेशली अगर बिशप जो है वो ए वन एच एट डायगोनल पे होता है विथ कॉम्बिनेशन ऑफ रुक, तो वो काफ़ी डेडली बन जाता है। और इसमें फन पार्ट है फेवरेट क्वीन सेक्रीफाइस। तो आइए शुरू करते हैं, जहाँ पे Joseph Henry Blackburne ने गेम की शुरुआत ई फोर से की, and now E six French defence, D four and now D five. और यहाँ पे ब्लैक डेथ जो कि ब्लैकबर्न है, ब्लैकबर्न जो है वो ब्लैक डेथ के नाम से भी फेमस थे, उन्होंने डी फाइव पे कैप्चर किया। जबकि मॉडर्न डेज में लोग जो है ई फाइव ज़्यादा खेलते हैं या नाइट सी थ्री ज़्यादा खेलते हैं, उसका रीज़न ये है कि वाइट ब्लैक का लाइट स्क्वायर बिशप है उसको डेवलप होने नहीं देना चाहता। बट अगर आपको थियरी नहीं पता then exchange variation जो है वैसे देखा जाए तो काफ़ी ड्रॉइश वेरिएशन माना जाता है, बट फिर भी यहाँ पे वाइट को एक एडवांटेज रहता है, वो है उसकी फर्स्ट मूव का। सो ओके, ब्लैकबर्न ने pawn captures D five, now E captures D five खेला गया, नाइट टू सी थ्री। और नॉर्मली ये नाइट की जर्नी होती है knight E two to knight G three, और वाइट नाइट को किंग साइड ले जाता है और ब्लैक के किंग पे अटैक करने के लिए। Knight to F six game में खेला गया, and now knight F three, bishop to D six, bishop to D three. और जब भी दोस्तों D four and D five pawn placement होता है उस टाइम पे आपका किंग का बिशप जो है वो D three and D six पे जो है काफ़ी बढ़िया अटैकिंग पीस होता है। एंड now C six, और दोनों ने शॉर्ट कैसल किया और वाइट ने अपना प्लान खेला नाइट ई टू, ब्लैक ने डेवलप किया bishop on G four, and now knight to G three and queen to C seven and bishop to E three. और इस पोजीशन में knight B to D seven खेला गया और वाइट ने यहाँ पे क्वीन टू डी टू खेला, जो कि काफ़ी थोड़ी जो है अनकॉमन मूव है, क्योंकि यहाँ पे आप अलाउ कर रहे हो बिशप कैप्चर्स एफ थ्री, जिसमें आपकी किंग की सेफ्टी जो है कॉम्प्रोमाइज़ होती है। बट जैसा कि हमने पिछले वीडियो में भी देखा था दोस्तों, किंग की सेफ्टी जो है तभी कॉम्प्रोमाइज़ होती है जब आपके ओपन के पीसीस जो है वो आपके किंग तक पहुँच पाए। सो यहाँ पे ब्लैक को सोच समझ के डिसीजन लेना चाहिए। अगर उसको लगता है कि उसके पीसीस वाइट के किंग के नज़दीक पहुँच सकते हैं अटैक करने के लिए, वो जो है king side piece majority create कर सकते हैं, तभी उनको जो है अपनी बिशप पेयर देनी चाहिए, अदरवाइज नहीं देनी चाहिए। गेम में क्वीन डी टू के बाद ब्लैक ने रुक एफ टू ई एट खेला, एंड now Blackburne ने खेला rook A to E one, And now knight to e four, queen पे अटैक है and queen C one. So दोस्तों अब देखिए ब्लैक के थोड़े पीसेस जो है वो ऑलरेडी वाइट के किंग के नज़दीक पहुंच चुके हैं और इवन ये रुक जो है वो भी लिफ्ट हो सकता है वाया ई सिक्स। सो यहाँ पे ब्लैक ने bishop captures on F three खेला, उसने अपनी बिशप पेर दी, बट रीज़न साफ है दोस्तों, यहाँ पे वाइट के किंग की सेफ्टी जो है कॉम्प्रोमाइज़ हो रही है। Now g captures on F three and now knight captures on g three game में खेला गया। अगर दोस्तों आप पहले जो है बिशप कैप्चर्स जी थ्री खेलते हो and h captures on g three के बाद अब नाइट कैप्चर जी थ्री करके जो है यहाँ पे वाइट के किंग पे अटैक करते हो, देन वो इतना अच्छा नहीं है क्योंकि उसमें बिशप एफ फोर आ जाएगा और उल्टा वाइट विन हो जाएगा। So g captures on f three के बाद पहले knight captures on g three and after h captures on g three, अब जो है bishop captures on g three. So दोस्तों यहाँ पे क्या ब्लैकबर्न ने काउंट नहीं किया था? ऑफकोर्स दोस्तों उन्होंने काउंट किया था, उन्होंने यहाँ पे किंग जी टू खेला। सो उनका रीज़न क्या है किंग जी टू खेलने का? रीज़न ये है दोस्तों कि इस पोजीशन में एक्चुअली ब्लैकबर्न जो है वो एच फाइल से अटैक करना चाहते हैं और इसीलिए उन्होंने ये सब कुछ जो है अलाउ किया है। सो ये आइडियाज़ जो है वो आपको क्लासिकल गेम में ज़्यादा देखने को मिलेंगे compare to modern game. So इसीलिए क्लासिकल गेम जो है वो एक्चुअली ज़्यादा एंटरटेनिंग एंड ज़्यादा जो है वो इंस्ट्रक्टिव होती है। जबकि bishop captures on g three के बाद से आप जो है कैप्चर करते हो तो अच्छा नहीं है, उसमें तो वाइट के किंग पे काफ़ी बड़ा अटैक आ जाएगा। Queen captures g three, king h one and after queen h three check, king g one and knight to e five खेला जा सकता है। और से अगर आप कैप्चर करते हो then okay rook captures e five पहले या पहले queen g three and then rook captures on e five और बाद में रुक एच फाइव जो है वो काफ़ी डेडली बन सकता है। So bishop captures g three के बाद वाइट ने खेला king g two and now bishop to d six. और दोस्तों ऑफकोर्स यहाँ पे जो है ब्लैक की पोजीशन बेटर है, बट वाइट के पास जो है कुछ अटैकिंग चांसेस है क्योंकि उसके दोनों बिशप वाइट सॉरी ब्लैक के किंग की ओर देख रहे हैं और साथ साथ उसको जो है एच फाइव पे काफ़ी बड़ा अटैक मिलने का चांसेस है। यहाँ पे रुक एच वन ब्लैकबर्न ने खेला and now knight f eight and now rook h three. So already white ने कुछ थ्रेट रेस की है। फॉर एग्जांपल आपसे कुछ नहीं समझते और यहाँ पे थ्रेट को जैसे अवॉइड करते हो, आपको पता नहीं है कि रियल थ्रेट क्या है, ऐसे आप ए सिक्स खेलते हो, देन क्या हो सकता है, just bishop capture h seven and after knight captures rook to h one. और अब देखिए वाइट को जो है काफ़ी बढ़िया अटैक मिल रहा है। आपको आप नाइट मूव नहीं कर सकते, अदरवाइज मेट हो रही है, सो नाइट तो वहाँ पे देनी ही पड़ेगी वापस। और ओके वाइट को जो है काफ़ी बढ़िया अटैक भी मिलेगा। सो गेम में चलते हैं जहाँ पे रुक टू एच थ्री के बाद जी सिक्स खेला गया and now rook e two h one. So already दोस्तों वाइट ने जो है अपने दोनों रुक डबल कर लिए है एच फाइल पे, बट जब तक नाइट ऑन एफ एट है यहाँ पे जो है वाइट को काफ़ी बढ़िया अटैक मिलने का चांस जो है थोड़ा कम है क्योंकि नाइट जो है एक्सीलेंट डिफेंडर होता है और स्पेशली दोस्तों शॉर्ट रेंज पीसेस जो होते हैं पॉन्स एंड नाइट वो जो है काफ़ी अच्छे डिफेंडर होते हैं। यहाँ पे ब्लैक ने रुक ए टू डी एट खेला and now bishop to g five, rook पे अटैक है, सो रुक टू डी सेवन। और अब ब्लैकबर्न ने यहाँ पे सी फोर खेला और अपने बिशप ऑन डी थ्री जो है उसको कुछ एक्टिव करने की ट्राई की क्योंकि अगर आप कैप्चर करते हो then bishop capture c four और b one h seven diagonal पे बिशप काफ़ी बढ़िया एक्टिव हो जाएगा। D captures on c four black ने खेला, जबकि उसी पोजीशन में बिशप टू ई सेवन खेल के बिशप ऑन जी फाइव जो है उसको एक्सचेंज करना काफ़ी ज़रूरी था। But okay, C four, D capture C four and now bishop captures on C four and game में एच फाइव खेला गया। सो दोस्तों अब वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए कि किस तरह से यहाँ पे White जो है वो काफ़ी बढ़िया अटैक कर सकता है। गेम में White ने मिस्टेक की, White ने गेम में रुक टू एच फोर खेला, बट यहाँ पे White को चांस है रुक कैप्चर्स ऑन एच फाइव खेलने का। पॉइंट ये है कि आफ्टर जी कैप्चर्स एच फाइव अब बिशप टू एफ सिक्स और अब देखिए रुक कैप्चर्स एच फाइव आ रहा है एंड then रुक एच एट पे चेकमेट हो रही है। और दूसरी चीज़ है हमारी क्वीन टू जी फाइव या तो जो है क्वीन एच सिक्स भी आ रही है। सो यहाँ पे White को काफ़ी बढ़िया अटैक मिल रहा है। बट गेम में रुक टू एच फोर खेला गया, एच फाइव के बाद यहाँ पे रुक कैप्चर्स एच फाइव नहीं बट रुक टू एच फोर खेला गया एंड now B five. So अभी भी दोस्तों चांस है यहाँ पे White को रुक कैप्चर्स ऑन एच फाइव खेलने का, जिस केस में से G captures then bishop F six और से आप जो है इस क्वीन का डायगोनल ब्लॉक करते हो with bishop F four, but then rook captures H five यहाँ पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। उसका रीज़न है अब हम जो है चेकमेट करना चाहते हैं and after knight H seven just queen to B one. So यहाँ पे दोस्तों अभी नाइट जा रही है और दूसरी थ्रेट हमारी क्वीन टू जी सिक्स की है। से आप जो है बिशप को कैप्चर करते हो but then queen G six king F eight and after queen captures F six यहाँ पे चेकमेट सेव नहीं हो सकती, रुक एच एट जो है वो बाई फोर्स आ रहा है। सो गेम में चलते हैं जहाँ पे बी फाइव के बाद ब्लैकबर्न ने जो है बिशप टू बी थ्री खेला and now knight to E six, bishop पे अटैक है and bishop to F six. So अभी थ्रेट है क्वीन टू जस्ट एच सिक्स की, जिसमें काफ़ी थ्रेट मौजूद है like rook captures on H five. यहाँ पे ब्लैक ने सोचा कि वो नाइट टू एफ फोर खेल सकता है, किंग को यहाँ पे चेक दे सकता है और उसके बाद जो है वो डिफेंस के लिए जा सकता है। बट दोस्तों ये जो है वो गेम की मिस्टेक है और इसके बाद जो मूव आई जिसकी वजह से ये गेम जो है ज़्यादा फेमस है। सो यहाँ पे वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए कि White क्या कर सकता है। रेडी दोस्तों, यहाँ पे White ने अपनी क्वीन का सेक्रीफाइस दे दिया with a queen captures on F four and after bishop captures on F four just rook captures on H five, G captures on H five and rook captures on H five के बाद ब्लैकबर्न के ओपोनेंट ने यहाँ पे रेजिग्नेशन दे दिया क्योंकि कोई रास्ता ही नहीं है रुक टू एच एट चेकमेट को सेव करने के लिए। सो, दोस्तों कैसी लगी आपको ये गेम और आज का ये वीडियो? आई होप मेरा वीडियो और ये गेम दोनों ही आपको काफ़ी पसंद आए होंगे। पसंद आया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।